जब बात बॉलीवुड और साउथ की हो तो मुझे पता है सबसे पहले लोग साउथ की फिल्मों का नाम लेंगे, क्यों न लें, जबकि साल 2022 ऐसा साल था जब साउथ की तरफ से चार ऐसी फिल्में थी जिन्होंने बॉलीवुड के छक्के छुड़ा दिए थे। Triple R, KGF chapter two, Kantara, Vikram. और उस साल बॉलीवुड की इतनी बेइज्जती हुई, इतनी बेइज्जती हुई कि मानो लोग यहाँ तक कहने लगे थे कि बॉलीवुड अब खत्म, बॉलीवुड का काम तमाम। तो भैया बॉलीवुड वाले भी परेशान, अब जाए तो जाए कहाँ।
तेरा तो गेम बजाना पड़ेगा।
तो चार साल से भूखा प्यासा बैठा किंग खान 2023 के शुरू होते ही पठान से भौकाल मचा दिया और ये सबको बता दिया कि किंग तो एक ही है। फिर क्या आपको पता ही होगा साल 2023 तो बॉलीवुड के नाम था ही। बॉलीवुड की भट्टी से निकलकर पठान, जवान, गदर टू, एनिमल जैसी फिल्मों ने गदर मचाया था और बॉक्स ऑफिस को खूब लूटा। बट क्या 2024 में बॉलीवुड का सिक्का फिर चलेगा? क्या 2024 में कोई ऐसी फिल्म है जो हजार करोड़ के कलेक्शन को पार करे? क्या 2024 में सिर्फ साउथ की फिल्मों का बोलबाला रहेगा? तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे 2024 किसके नाम, साउथ या बॉलीवुड, कौन होगा मालामाल।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
तो देखिए भाई, साउथ की तरफ से पांच ऐसी फिल्में आने वाली है जो बॉलीवुड पर भारी पड़ सकती हैं। सबसे पहले तो प्रभास की Kalki 2898 आएगी, जो इंडियन सिनेमा में पहली ऐसी फिल्म है जो बिल्कुल अलग होने वाली है। अगर चल गई तो 2000-3000 करोड़ तो पक्का। वहीं फिर जूनियर एनटीआर की Devara Part 1 आएगी, जिसके ग्लिम्स को भी लोगों ने खूब पसंद किया। और उसके बाद रामचरण की गेम चेंजर, जो एक पॉलिटिकल ड्रामा फिल्म होने वाली है। उसके बाद सूर्या की कांगुआ। अब कोई माने या ना माने, अगर मुझे किसी फिल्म का सबसे ज्यादा इंतजार है तो वह है कांगुआ, क्योंकि भाई अभी तक इसके जितने भी माल मटेरियल आया ना, सब गूस बम लोडेड। फिर उसके बाद तो पुष्पा भाऊ, जिसके लिए तो पूरा हिंदुस्तान इंतजार कर रहा है, Pushpa 2। हालांकि 2024 में साउथ की तरफ से और भी फिल्में आएंगी, बट ये पांच फिल्में जिनसे कुछ ज्यादा उम्मीद है कि बॉक्स ऑफिस को शायद कंगाल कर दे। वहीं अगर बॉलीवुड की फिल्मों की बात करें तो Shaitaan, अजय देवगन की मच अवेटेड पिक्चर जो 8 मार्च को रिलीज होगी, अब एक यूनिक कॉन्सेप्ट के चलते इसका भी भौकाल बन चुका है। फिर उसके बाद अक्षय कुमार और टाइगर श्रॉफ की Bade Miyan Chote Maiyan, जिसके टीजर को देखने के बाद फैंस लोग ये उम्मीद लगा रहे हैं कि शायद Bade Miyan Chote Maiyan कुछ कमाल कर सकती है। उसके बाद अजय देवगन की सिंघम अगेन, जिसमें तो पूरा बॉलीवुड का भंडारा ही देखने को मिलेगा। तो फैसला तो आपको करना पड़ेगा, कौन है ऐसी फिल्म जो हजार करोड़ का कलेक्शन पार कर जाएगी। क्या वह है Kalki, क्या कांगुआ, या फिर Pushpa 2 या सिंघम। 2024 किसके नाम? तो आपके हिसाब से क्या लगता है कमेंट करके जरूर बताएं। Tata bye bye, take care, मिलते हैं अगली वीडियो में।